दम्ब और एहिंकार में चूर सरकार ने रसोई गैस का दाम 25 रुपए प्रती सिलेंडर बढ़ा दिया है ये बढ़ोतरी अनैतिक तो है ही असमवेदन शील बहुत है और इसी के बारे में कुछ लाइन हम लोगों ने लिखी है आप हमारे पीछे भी उसको पढ़ सकते हैं और वो लाइन आपको दो मिनिट में जरूर हम लोग बोलना चाहेंगे जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं गैस और चूला वगएरा रखा है महेंगी गैस महेंगा तेल महेंगा है चूला चूका जनता को ठगने का नहीं छोड़ा है कोई मौका फिर से डाल दिया है तुमने सबकी जेबो पर डाका अच्छे दिन का वादा करके देते आए धोखे पर धोखा यही असलियत है इस सरकार की और इनका पाखंड इतना जादा है कि मैं वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी जी जो तब गुद्रात के मुख्यमंत्री होते थे प्रधानमंत्री बनने की मुहिम शुरू कर चुके थे ग्यारा बचकर सत्तावन मिनिट पर 13 जून 2013 को मोदी जी का एक ट्वीट है और वो आप सबके साथ सांजा करना चाहती हूँ उस ट्वीट में उन्होंने लिखा है दिल्ली में बैठी कॉंग्रेस की सरकार महंगाई से त्राही त्राही कर गरीब जनता के घाव पर नमक छड़कने का काम कर रही है ये 2013 में भेजने वाले लिखने वाले मोदी जी ने असलियत में क्या किया है आप लोगों के साथ हम साजा कर देते हैं थोड़े से फिगर्ज भी हैं तो उसको रिपीट करके विवर्स के लिए बताएंगे आज जब महंगाई से पूरे देश में त्राही माम मचा हुआ है भारतियों का बजट बिगड़ चुका है दो वक्त की रोजी रोटी कमाना मुश्किल हो चुका है मोदी सरकार की सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ता है मन्दी से जूचते इस देश पर एक बार फिर से महंगाई का प्रहार किया गया है रसोई गैस के दाम 25 रुपे बढ़ा कर अब 819.5 अल्मोस 860 रुपे प्रती सिलिंडर दिल्ली शहर में बिकरा है देश के अन्य राज्यों में अन्य जगहों पर दूरी को देखते हुए ये सिलिंडर के दाम कहीं कहीं हजार रुपे तक पहुँच चुके है और ये एक या दो बार बढ़ने वाले दाम नहीं है साथ बार में दाम 265 रुपे बढ़े है नवंबर 2020 में रसोई गैस का दाम जो था उससे 44 प्रतिशद बढ़त हुई है और यहां बताना जरूरी है कि मई पिछले साल से सरकार ने सबसडी देना भी खतम कर दिया है इक का दुक का रुपे कहीं देते हैं क्योंकि कंट्रोल प्राइस और मार्केट प्राइस को एक कर दिया है और एक करने की वज़े से अब सबसडी की कोई गुंजाईश नहीं रह गई है यह इसलिए जादा अनैतिक है और इसलिए यह जादा आप नमक मिर्चा रगण रहें घावों पर क्योंकि इस समय देश आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रहा है बेरोजगारी से गुजर रहा है आए 97 प्रतिशत लोगों की कम हो गई है 37 लाख नौकरिया एक एक महीने में चली गई है तो यह नमक मिर्च रगण ना तो है ही लेकिन यह सरकार के दम अहंकार उनकी असमवेदन शीलता का इस से बड़ा परिच है और कोई नहीं हो सकता था जब सवाल पूछिए तो 7 साल में सत्ता में होने के बावजूद दोशा रोपड होगा पहले की सरकारों पर दोशा रोपड होगा राज्यों पर और दोनों दोशा रोपड पाकःंड मित्या पहलाने वाले गलत है मैं एक बात यहाँ पर पुर्जोर तरीके से बोलना चाहती हूँ कि दामों में ये वृद्धी केवल वैश्विक वृद्धी का नतीजा नहीं है क्योंकि अगर साओधी अरामकों का दाम देखा जाए जिससे कि हमारे LPG सिलेंडर का दाम ते होता है तो वहाँ पर दाम 611 डॉलर प्रती मेट्रिक टन है रुपए और डॉलर का एक्सचेंज रेट 79 रुपए 22 पैसा है अगर इन दोनों को मिला कर देखा जाए तो सिलेंडर इस समय 600 रुपए पर बिकना चाहिए था तो 600 रुपए पर ना बिक कर 860 रुपए पर सिलेंडर क्यों बिकरा है ये सवाल बार बार पूछा जाएगा कि मुनाफ़ा खोरी आम जनता की गला रेत कर आम जनता की कमर तोड़ कर क्यों करी जा रही है ये डिफरिंस समझना जरूरी है जो सिलेंडर 600 पर मिल सकता था वो आज 860 रुपए पर और कई जगहों पर 1000 रुपए पर बिकरा है ऐसा क्यूं हो रहा है मुनाफ़ा खोरी क्यूं कर रही है सरकार इसका सिर्फ एक जवाब है ये अचानक से अन्भिग्य होकर अजी हमें पता ही नहीं था ऐसे नहीं हो रहा है ये बहुत सोची समझी रणनीती का नतीजा है और मैं इसलिए ये कह रही हूँ और पूरी जिम्मेदारी से ये कह रही हूँ जब हमारी केंदर में सरकार थी तो 1,47,000 करोर रुपए की सबसिडी हम देते थे 2014 तक उस सबसिडी को घटा कर 12,000 रुपए मात्र कर दिया गया है तो सरकार ने पहले ही मन बना लिया था कि हम कोई भी रियायत कोई भी राहत नहीं देंगे लोगों को ये सर्विदित है कि सरकार ने फ्यूल टाक्स से इंदन पे कर से 4,53,000 करोर रुपए कमाए हैं लेकिन उसके बाद भी बजाए राहत देने के बजाए वसूली कम करने के आम जनता की जेब पर डाका डाला जा रहा है कैफी आजमी ने लिखा था ऐसी महंगाई है ऐसी महंगाई है कि चहरा भी बेचकर अपना खा गया कोई ये मैं जोड़ नहीं हूँ अच्छे दिनों का अच्छे दिनों का अब ना वो अर्मान है ना वो सपने है अच्छे दिनों के अब वो ना अर्मान है ना वो सपने है सब कबूतर उड़ा गया कोई ये सच्चाई है मुझे नहीं मलूम आप में से कितने पत्रकार साथी मीडिया के लोग दुकानों पर गए आज सुबा मेरी ही चांदनी चोग विधान सभा के सराइफूस में जहां पर इस तरह के मिट्टी के चूले बनते और बिकते हैं आज सुबा वहाँ पर ये खरीदने के लिए गई कीमत है 200 रुपया वीडियो ट्वीट किया है महिलाएं वहाँ पर खरीदने पहुची थी सुबा सुबा घर में गैस का सिलेंडर खाली पड़ा है पता लगा 25 रुपय कीमत और बढ़ गई है हिम्मत नहीं है रोजगार नहीं है कमाईया नहीं है इसलिए सिलेंडर भेरवाने की बजाएं महिलाएं राजधानी दिल्ली की बात कर रही हूँ बाकि आप अंदाजा लगा सकते हैं दूर दराज के देश गाउ में जहांकि माओ की चिंता देश के परधान मंतरी को लाल किले से हुआ करती थी कि माँ चूले लकडी पे चूला जलाती है दूवे से आखे अंदी हो रही है मोधी जी कहते थे किसी ने ना बुलाया है मैं अब खुद चल कर आया हूँ अब माएं बुला रही है उस गाउं में दूबारा से आप को मोधी जी जिनके चूले जिनके सिलंडर खाली पड़े हैं लेकिन इन चूलों को भी वो महिला आप वीडियो देखिएगा साफ कह रही है बारगेन कर रही है स्मिट्टी के चूले के लिए कि देश के हालात आप सोच सकते हैं कि कहां हम जा रहे हैं चिंता ये है दुख ये है ग्यारा महिला मंतरी बहुत बड़ा हमें कहा गर्व करिये फक्र करिये देश में ग्यारा महिला मंतरी पहली बार इतनी बड़ा महिला मंतरी मंडल मिला है खुशी है लेकिन और खुशी होगी जब वो महिला मंत्री 11 की गारा परधान मंत्री जी के पास जाएं उन्हें मिलें उन पर दबाव बनाएं कि देश की आदी आबादी करोडों महिलाएं इस समय आपकी महंगाई की मार का बोज नहीं सह पा रही है उनके चूले बंद हो रहे तब तो हम देखेंगे इन महिला मंत्रियों का कोई फाइदा है मुद्दों से भटकाने की लिए बेरुजगारी महंगाई पेट्रोल डीजल गैस सिलंडर के बढ़ते दामों से धायान कहा भटकाया जा रहा है अली गड़ आज हरी गड़ हो गया अली गड़ आज हरी गड़ते घरेलू गैस का सिलंडर हजार पार हो गया मुद्दे है क्या इस देश के सरकार भटकाने के लिए इन मुद्दों को इस तरीके से और आज भी आटिकल्स चापे हैं कुछ अखबारों ने हिम्मत करके सच्चाई दिखाते हुए कि आज देश में अगर 30 करोड लप पहले फेस में आपने फ्री कनेक्शन दिये और एक करोड अब देंगे कुल मिलाकर नो करोड पता तो करिए वो नो करोड खाली सिलंडरों को भरवाने के लिए कितनी महिलाई अग्रहनिया आगे आई हैं खाली सिलंडर पड़े हैं उनके घरों पार परपरदान मंत्री जी आज हम सुभा से देख रहे हैं शायद महंगाई पर शायद पेट्रोल, डीजल, LPG, गैंस के बड़े दामों पर कोई ट्वीट करेंगे पारलेमेंट का सत्र चल रहा था एक जुलाई को दाम बड़े थे 25 रुपया घरेलू गैंस सिलंडर उननीस तारीक से जुलाई से लोक की वित्मंत्री का बयान आपके हमारे सामने आता है कि पेट्रोल, डीजल के दाम तो कम होंगे नहीं ये कितना भद्दा मजाख है कि आप कहती है कि कुछ भी कर लीजिए सडकों पर आ जाइए लेकिन पेट्रोल, डीजल के दाम कम होंगे नहीं और उल्टा LPG, गैंस सिलंड के दाम आप 25 रुपे बढ़ा भी रहे है, मुझे लगता है ये लोग तंतर को खुली चुनोती केंदर की मोधी सरकार से दी जा रही है, मोधी जी ने अपने भाशन में कहा था, आकडो को याद रखिएगा, आकडे याद रखेंगे तो सवाल कर पाएंगे, ये मोधी जी के भाशन में आप सुनियेगा, आज हम भी जनता को कहते हैं, आकडे याद करने होंगे